चलिए स्टूडेंट्स, आज का पैसेज स्टार्ट करते हैं और आज का पैसेज बड़ा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम जिक्र कर रहे हैं मंकीज़ का। अच्छा, इस पैसेज की एक खासियत है कि अगर तुम्हारी किस्मत बहुत ही अच्छी होगी तभी इस तरह का पैसेज तुम्हारे पेपर में आएगा, ठीक है। इस पैसेज में केवल और केवल टेंसेज वगैरह की तुमसे नॉलेज पूछी गई है। जिसने इसका सेंस अच्छा पकड़ लिया उसके 10 के 10 नंबर भी सही आ सकते हैं, और जिसने इसका सेंस अच्छा नहीं पकड़ा उसके जो है 4-5 नंबर ख़त्म हो सकते हैं साथ के साथ में, ठीक है। तो थोड़ा सा ध्यान देना है। मैं एक बार हमेशा की तरह से तुम्हें पूरा पैसेज दिखा देता हूँ पहले। ये रहा तुम्हारा पैसेज, लास्ट पैसेज हम कर ही चुके हैं कल के लेक्चर में। ये पैसेज है तुम्हारा, सारे ऑप्शंस दिखा देता हूँ हमेशा की तरह। Attempted before my attempting this passage, ठीक है। ये रहा आपके ऑप्शंस यहाँ पर, ये सारे हैं, ठीक है। और <clears throat> इसके बाद आगे कुछ ऑप्शंस हैं, ये रहे, ठीक है। टू क्वेश्चंस यहाँ पर हैं और बाकी सब लास्ट पेज पर हैं। तो चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। इस पैसेज को मैं सॉल्व कर रहा हूँ। मैं फिर से कह रहा हूँ, मैं इंसिस्ट करता हूँ सबसे कि इस पैसेज को ज़रूर अटेम्प्ट करो। मेरे अटेम्प्ट करने से पहले बहुत इजी पैसेज है, और अपने मार्क्स चेक करो फिर बाद में कि तुम्हारे कितने नंबर आते हैं, ठीक है। और आंसर ज़रूर बताना, अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करो मुझे कि तुम्हें, तुम्हारे कितने मार्क्स आए हैं और तुम्हें और क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं competitive exams में, उनसे रिलेटेड तुम्हें लेक्चर्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलो, बहुत ही इंटरेस्टिंग पैसेज है, रिलैक्स माइंड से स्टार्ट करना। अगर ज़्यादा एक्साइटेड हो गए तब भी गड़बड़ हो जाएगी, नंबर गड़बड़ हो सकते हैं, ठीक है। अब देखो ध्यान से सुनना। There a large colony of monkeys, monkeys का बहुत बड़ा ग्रुप था, कॉलोनी थी, है ना, कि कहाँ पर, बरेली जेल में। अब यहाँ पर दो सेंस बन के आते हैं, मंकीज़ का बहुत बड़ा ग्रुप है बरेली जेल में, या मंकीज़ का बहुत बड़ा ग्रुप था बरेली जेल में, ठीक है। तो है या था दोनों ही सेंस सही आ रहे हैं, और है या था दोनों के ही ऑप्शंस भी हमें दिए हुए हैं, वाज भी दिया हुआ है, इज भी दिया हुआ है, आर भी दिया हुआ है। अब प्रॉब्लम ये है कि कौन सा चुनूं, ठीक है। तो इसके लिए हम इस क्वेश्चन को, इस लाइन को थोड़ा सा छोड़ेंगे, अभी रोक करके चलेंगे, अभी एकदम से आंसर नहीं चुनेंगे क्योंकि है और था दोनों ही हिंदी सही है, ठीक। अब देखो, one day a baby monkey, एक दिन एक छोटा मंकी क्या हुआ, टू कम डाउन, नीचे आना, कम डाउन का मतलब नीचे उतर आया या नीचे उतर आता है, कुछ इस तरह का सेंस आएगा। नियर आवर, आवर रूम्स, हमारे रूम्स के पास में, and he not get up on the wall again, और वो दोबारा से दीवार पर चढ़ नहीं पा रहा है या पा रहा था। अब तुम खुद से समझ में आ रहा होगा तुम्हें है या था में कौन सा सेंस आएगा। सम प्रिजनर्स, कुछ प्रिजनर्स, प्रिजनर्स ने जो कुछ वहाँ पर कैदी थे, एंड वार्डर्स, और कुछ वहाँ पर जो वार्डर्स थे, मतलब जेल में जो पहरा देते हैं सैनिक वगैरह, ठीक है, जो पुलिस वाले होते हैं। होल्ड ऑफ हिम, उन्होंने उसे पक, वो उसे पकड़ लेते हैं या उन्होंने उसे पकड़ लिया। एंड टाइड, अब देखो यहाँ पर इसने इस लाइन को क्लियर कर दिया। टाइड का मतलब सेकंड फॉर्म, उसे बांध दिया। अब बांध दिया, इस लाइन से क्लियर हो जाता है कि पिछले सारे के सारे ऑप्शन, सारे के सारे ब्लैंक्स तुम्हारे पास्ट में चाहिए, क्योंकि कहानी पास्ट की है, समझ गए। तो इसीलिए मैंने कहा था कि अभी थोड़ी देर के लिए हम पहले ऑप्शंस को चुनने से रुक जाते हैं। तो अब फिर से हम कहानी पढ़ेंगे। अब इस बार हमें कंफर्म हो गया कि पास्ट में चल रहा है पूरा का पूरा पैसेज। अब पास्ट में है तो पास्ट के ऑप्शंस फिल करते चलेंगे। तो हम फिर से पहली लाइन पर आते हैं। बरेली जेल में मंकीज की एक पूरी की पूरी कॉलोनी थी। किसी ने भी अगर इज लगा दिया, सब बच्चे कहते हैं ना सर इज भी तो आ सकता है, ये क्यों लगाया, तो पूरा पैसेज देखो एक बार, समझो कहानी किस तरीके से कही जा रही है, प्रेजेंट में कही जा रही है, पास्ट में। तो किसी ने इज या आर लगाया तो नंबर कटेगा सीधा सीधा, आंसर है तुम्हारा वॉज। ठीक, पहला हमारा पास्ट में आया, तो बहुत बड़ी कॉलोनी थी। एक दिन एक बेबी मंकी जो है नीचे उतर आया। हैपन का मतलब यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए हुए हैं हैपन, ये क्या है, घटित होना। तो घटना होना है, सिंपल है, तो आप इसमें घटना होना मीनिंग मत लगाओ, बस इतना कहो कि नीचे उतर आया वो, है ना। देना है पास्ट में। अब पास्ट का ऑप्शन चारों में से कौन सा है, केवल चौथा ऑप्शन पास्ट का है। ये बात हम बिल्कुल क्लियर कर चुके हैं कि पास्ट का पैसेज है। ठीक है, तो एक दिन एक पूरा का पूरा ग्रुप था जेल में और उसमें से एक छोटा सा मंकी हमारा नीचे उतर आता है। अब प्रॉब्लम ये आ गई उसे, वो हमारे रूम्स के पास आ गया and he not get up on the wall again, और वो दोबारा से वॉल पर चढ़ नहीं पा रहा था। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास ऑप्शंस हैं, चुनने हैं पास्ट के, ये ध्यान रखना। कैन प्रेजेंट होता है, ये नहीं चुनेंगे, विल नहीं चुनेंगे। अब बचता है हमारे पास वुड और कुड। अब वो ऊपर चढ़ नहीं पा रहा था, ये बात आती है कैपेसिटी की, और कैपेसिटी दिखाते हैं हम कैन और कुड से, इसीलिए हमारा आंसर होगा कुड। यहाँ पर पास्ट का ऑप्शन हमें चुनना है। ठीक है, लेकिन वो दोबारा से ऊपर चढ़ नहीं पा रहा था। सम प्रिजनर्स, कुछ प्रिजनर्स ने और कुछ वार्डर्स ने उसे क्या किया, पकड़ लिया। पास्ट का सेंस है तो पास्ट का ऑप्शन देखो 79 में क्या होगा। पास्ट का ऑप्शन है उसे पकड़ लिया, कैच प्रेजेंट हो गया, काट दो सीधा सीधा। कोट पास्ट है, ये भी ये हो सकता है। कैचिंग जो है प्रेजेंट हो गया, ये भी काट दो। वाज कोट जो है ये पैसिव वॉइस है, पकड़ लिया, पकड़वाया गया, ऐसा तो नहीं है, उन्होंने ही पकड़ लिया, करने वाले वही हैं तो एक्टिव वॉइस है, इसलिए पैसिव वॉइस का आंसर भी नहीं आएगा। तो आंसर है एक्टिव वॉइस में, इसीलिए बी आंसर आएगा। समझ गए। तो कुछ वार्डर्स ने और कैदियों ने, कुछ आ, कुछ पुलिस वालों ने और कैदियों ने उसे पकड़ लिया एंड टाइड, और उसे बांध दिया a bit of string, string का मतलब डोरी या रस्सी, आ, और एक रस्सी बांध दी, अ बिट ऑफ स्ट्रिंग, छोटी सी एक रस्सी बांध दी हिज नेक, उसकी नेक के पास में, मतलब नेक के अराउंड उसके एक रस्सी बांध दी। तो अराउंड का सेंस आ रहा है, नेक के अराउंड। अब अराउंड प्रीपोजिशन है क्या हमारे पास? बिल्कुल है, तो हमारा आंसर सी हो जाएगा। तो नेक के अराउंड या नेक के चारों तरफ उन्होंने क्या किया, उसके रस्सी बांध दी। आगे बढ़ते हैं, ठीक।
नेक्स्ट क्या है आपका? The parents of the little one little one देखो वन ये है प्रोनाउन अब तुम्हें मैंने बताया हुआ है नाउन का यूज़ दोबारा नहीं किया करते तो बेबी मंकी का यूज़ दोबारा ना करते हुए उन्होंने इसके लिए वन यूज़ कर दिया। तो इस छोटे से बंदर के जो पेरेंट्स थे सो ऑल दिस उन्होंने ये सब देखा कहाँ से? Top of the high wall एक ऊँची दीवार के ऊपर से उन्होंने ये सब देखा। ठीक है? तो आ, से का सेंस आ रहा है तो से के लिए हमारे पास बहुत बेसिक सी प्रीपोजिशन फ्रॉम होनी चाहिए यहाँ पर। बहुत इजी पैसेज है अगर तुमने सही से सेंस समझ करके चले तो एक भी नंबर नहीं कटेगा इसमें क्योंकि ये vocabulary पर नहीं तुम्हारी बेसिक टेंस वगैरह की नॉलेज तुम्हारी बेसिक GRAMMAR की नॉलेज पूछ रहा है पूरे पैसेज में है ना? तो यहाँ पर हमें चाहिए ऊँची दीवार से फॉर्म तो नहीं आएगा फ्रोम आएगा है ना? देखो तुम गड़बड़ कर जाओ जल्दी में एग्जामिनेशन हॉल का प्रेशर तो रहता ही है इसलिए दोनों के दोनों सेम ऑप्शन दे दिए। तो फ्रोम लगाना है ध्यान देना। तो बड़ी दीवार के ऊपर से उन्होंने ये सब देखा उसके छोटे मंकी के पेरेंट्स ने और फिर से का सेंस आ गया यहाँ पर हमने फ्रॉम फिल कर दिया ठीक? और the high wall and their anger और उनका गुस्सा इस चीज़ को देख करके बढ़ गया। अब बढ़ने का सेंस आ रहा है भाई कोई भी जीव है उसके अंदर अपने बच्चे के लिए प्यार तो होता ही है चाहे वो इंसान है चाहे कोई दूसरा जानवर है ठीक है? तो उसके अंदर क्या हुआ अपने बच्चे बच्चे का जब उसे देखा कि उसे तो बाँध दिया उसे रस्सी से बाँध दिया वो सब ऊपर से देख रहे थे तो उनका गुस्सा बढ़ गया इस चीज़ को कि बच्चे को बाँध कर रख दिया। तो ऐसे केस में गुस्सा बढ़ने वाला सेंस आ रहा है तो 82 में बढ़ने के लिए क्या ऑप्शन है हमारे पास ये देखो। ग्रू का मतलब बढ़ना होता है ग्रो का मतलब तुम जानते हो बढ़ना ये आंसर हो सकता है ठीक है। ग्रोइंग जो है आपका आईएनजी है बिना हेल्पिंग वर्ब के नहीं आएगा इज़ आर एम वाज वर इसके साथ चाहिए तो ये नहीं आ सकता। बॉयल का मतलब उबल जाना ये नहीं होगा है ना और ब्रो भी नहीं आएगा। तो आंसर क्या है? बेसिक जो हमारा सेंस है वो क्या कहता है उनका गुस्सा बढ़ गया। तो बढ़ने के लिए हम क्या लगाएँगे? ग्रो लगाएँगे। पास्ट में ही है ग्रो की सेकंड फॉर्म लगाई गई है। सारे पास्ट में चल रहे हैं ये बात ध्यान देना। ठीक अब आती है इंटरेस्टिंग चीज़ सडनली अचानक से द फादर जो पिता थे आ, पिता था अ ह्यूज मंकी जो एक बहुत बड़ा बंदर था जंप्ड डाउन वो नीचे कूदा मतलब ऊँची दीवार से वो नीचे कूदा and charged amongst right the crowd और उसने सीधा सीधा धावा बोल दिया। <laughs> मतलब क्या किया ऊपर से वो तो ऊपर से तो वो देख ही रहे थे उनमें से जो बड़ा मंकी था एक उसको गुस्सा आ गया वो नीचे कूद करके आया और उसने क्या किया जो भी वहाँ पर कैदी थे जो भी वहाँ पर पुलिस वाले थे उन सब पर उसने सीधा धावा बोल दिया है ना। तो किसी पर धावा बोलना तो पर का सेंस आ रहा है तो पर के लिए हमें ओन या अपोन लगानी चाहिए यहाँ पर प्रीपोजिशन जो 83 में होगी है ना। तो देखते हैं ओन या अपोन में से कोई सी है क्या। तो अंडर या इन नहीं होगा।
इनटू में भी नहीं होगा, केवल ऑन या अपोन का सेंस ही आता है, ठीक है। अपोन तब होता है जब लेवल बदलता है, तो एक लेवल से दूसरे लेवल पर जाने के लिए पर का सेंस जब आता है तब वहाँ पर हम अपोन लगाते हैं। तो अपोन हमारी सीधी सी प्रीपोजिशन है। तो उसने क्या किया, and charged amongst right upon the crowd, और उसने सीधे सीधे क्राउड पर धावा बोल दिया, which was around the baby, जो उस बच्चे के पास में थे, बेबी मंकी के पास में थे। It was a brave thing to do, ये एक बहुत ही बहादुरी भरा काम था करने के लिए। फोर, अब यहाँ पर फोर जो है दो बड़े सेंटेंसेस को जोड़ रहा है, तो इसलिए फोर का मतलब क्योंकि होगा। कंजंक्शन पिछले, पिछले पैसेज में भी बताया था मैंने तुम्हें, क्योंकि जो आदमी थे वहाँ पर, वो कैदी भी कह लो, पुलिस वाले भी कह लो, मैनी इन नंबर, वो संख्या में बहुत सारे थे। अब फिर से यहाँ पर था का सेंस आया है, संख्या में वो बहुत सारे थे, और फिर भी उसने, उसने उन पर धावा बोल दिया। वो अकेला था बंदर, ठीक है, जो बड़ा बंदर कूद करके आया था उसने धावा बोल दिया। तो यहाँ पर थे का सेंस आ रहा है, तो सिंपल था या थे वाला जो सेंस आ रहा है वो किससे आएगा? सिंपल था या थे वाला जो सेंस है वाज वर से आएगा। तो आपका आंसर वर आ जाएगा, क्योंकि एम ई एन स्पेलिंग लिखी हुई है। वाज लगाने की गलती मत करना, क्योंकि एम ई एन प्लूरल होता है। बात समझ गए? तो वो बहुत सारे थे नंबर में, संख्या में। But the monkeys courage won, लेकिन जो इस बंदर का जो साहस था वो जीत गया। सारा पास्ट में चल रहा है, ध्यान रखना, किसी ने प्रेजेंट का ऑप्शन लगाया एक भी तो उसका आंसर जाएगा, ठीक है, नेगेटिव में। And the crowd of man fled, और जो आदमियों का जो भीड़ थी वो फ्लेड मतलब भाग गए, टेरिफाइड मतलब डर गए, leaving their sticks behind them, और उन्होंने अपनी सारी छड़ियाँ, सब डंडे जो भी उन्होंने ले रखे थे वो सब उन्होंने पीछे छोड़ दिए और वो भाग गए डर के, ठीक है। The little monkey was taken back, और फिर इसके बाद में जो छोटा बंदर था इसको वापस ले जाया गया टू इट्स, इसके किसी के पास। अब इसका कोई रिलेटिव होगा, अब छोटे बंदर को किसके पास ले जाया गया होगा? पेड़ के पास नहीं, केव के पास, गुफा के पास नहीं, भाई के पास नहीं, इसकी माँ के पास। छोटा बंदर जो कि शैतान होते हैं बंदर बहुत ज़्यादा छोटे, तुम्हें पता है इनको मस्ती सूझती रहती है छोटे बंदरों को, जो बड़े तो होते हैं फिर भी थोड़े से डिसेंट होते हैं, बट ये जो छोटे होते हैं इनके इन्हें मस्ती सूझती रहती है, इसी वजह से बड़े बंदरों को गुस्सा आ जाता है, ठीक है। तो ये थी आज के बंदरों की कहानी। तो देखो सारे के सारे आंसर्स हमने लगा लिया, बेहद ईजी पैसेज था, जिसका भी सेंस बहुत अच्छा होगा, जो बहुत आराम से समझता होगा और जिसने थोड़े बहुत सेंस से लेकर के जो स्टोरी को चला होगा, उसका एक भी नंबर इसमें गलत नहीं जाएगा। अगर तुमने मेरे पढ़ाने से पहले पैसेज अटेम्प्ट किया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताओ, और भी कोई इश्यूज तुम्हारे competitive exam से रिलेटेड है वो भी मुझे बता दिया करो, ठीक है। चलो तो आज के लिए लेक्चर में इतना ही रखते हैं, अब कल मिलते हैं।